कौन बोला, कौन बोला हमसे ना हो पाएगा, कौन बोला? सड़क की सुरक्षा की, जीवन की रक्षा की, हेलमेट की, सीट बेल्ट की नियम अगर अपनाएगा, जीवन खुशहाल बन जाएगा। बात मेरी मान, सुरक्षा को जान, सुरक्षा को जान, तो बात मेरी मान, नहीं तो तेरा टाइम आएगा। अपने delhi में युवा जो हैं वो हेलमेट नहीं पहनते हैं, हेलमेट नहीं बांधते हैं या ISI mark का हेलमेट नहीं पहनते हैं। इसलिए मेरा प्रयास हेड इंजरी को रोकने का एक प्रयास है। मैं अपना बर्थडे नहीं मनाता, मैं अपनी मैरिज एनिवर्सरी नहीं मनाता और उस राशि का उस मौके पे खुशी और त्यौहार के मौके पे उस बचाए हुए पैसे से मैं कुछ हेलमेट परचेज करता हूँ। ये परचेज मैं अपनी सैलरी के पैसे से करता हूँ और फिर उन लोगों को हेलमेट पहनाता हूँ जो सफ़र पे विदाउट हेलमेट निकले हुए होते हैं, उन्हें हेलमेट पहना के उनकी सुरक्षित यात्रा की शुभकामना देता हूँ। आज के समय में देश के जो युवा हैं वो हादसों के सबसे ज़्यादा शिकार हो रहे हैं। उसके पीछे कारण है कि सुरक्षा नियमों की अनदेखी, हेलमेट्स का ना पहनना, रफ्तार, ओवर स्पीडिंग एक बड़ा कारण है। युवा जो होते हैं वो सॉन्ग सुनना पसंद करते हैं और ख़ासकर आज का समय rap का है, वो rap को पसंद करते हैं। इसलिए मैंने rap के अंदाज में ही उन्हें जागरूक करने का एक प्रयास किया।
मैंने कहा कौन बोला हमसे ना हो पाएगा, कौन बोला? सड़क की सुरक्षा की, जीवन की रक्षा की, हेलमेट की, सीट बेल्ट की नियम अगर अपनाएगा, जीवन खुशहाल बन जाएगा।
क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का जो आंकड़ा है वो 413 का आंकड़ा है प्रतिदिन का भारत में सड़क दुर्घटनाओं का, उससे मैं आहत हूँ। साथ ही साथ में एक सड़क दुर्घटना में मेरी पत्नी हादसों में उसके दुर्घटना के शिकार हो जाती हैं, तो उसके बाद में मेरे घर परिवार में ऐसी रिश्तेदारी में ऐसी कई घटनाएँ हुई, उससे आहत होकर मुझे लगा कि सड़क सुरक्षा के लिए कुछ करना चाहिए। बड़े लोगों को समझाते हैं तो वो इग्नोर करते हैं, क्यों ना बचपन से ही उनके अंदर में अनुशासन डाला जाए जो वो फॉलो करें, व्यवहार में लाएं। हेलो, अरे मरो मत, मरो मत। अच्छा, ये क्या है? ये ईयरफोन ले हटाओ,
चल नहीं रहा है।
इसे नहीं लगाना है। आप हेलमेट बांधो अपना, ये हेलमेट बांधिए। मेरे सड़क सुरक्षा के संदेशों से अगर एक भी व्यक्ति का जीवन बचता है तो वो मेरे लिए सबसे बड़ा खुशी का दिन होगा। ट्रेन बुलेट सी बाइक चलाएगा, नशे में तू गाड़ी उड़ाएगा तो तेरा टाइम आएगा।